सब्सक्राइब कीजिए इहंदी उर्दू शैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को हमारे टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मैं बताने के आपके एंड्रोईड ओर्यो डिवाइज में फूल स्क्रीन जो एड्स आते रहें दोस्तों कैसे टूटली डिसेबल करते लेकिन आपको बहुत सारे अलग अलग में वर्क नहीं कर रहा है इसके अनर अलग आपको शेटिंग्स करना पढ़ेगा इसके लिए दोस्तों मैं आपको बहुत इजी और बहुत सिंपल मेथड लेकि आया हूँ और यहां पर आपको find out करना है pop-ups and redirects यह आपको block करना है दोस्तों इस तरही किसे block करने के बाद ads भी block करना है block करने के बाद next method follow कीजे phone settings में जाने कब नीचे scroll कीजे और find out कीजे Google उसको open कीजे open करने कब दोस्तों यहां पर आप दिख सकते है कीजे और इसको open कीजे open करने के बाद दोस्तों नीचे scroll कीजे और find out कीजे यहां पर आप देख सकते है keep in mind section में add settings उसको open कीजे दोस्तों तो open होने के बाद दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों ads personalization across the web यह भी आपको disable करना इस तरीके से और just turn off पर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको इस तरह का interface देगा और आपको next page में जाना है opt out of more ads तो यह यहां पर आपको tap करना है simple से इस तरीके से तो आप next page में चले जाएंगे next page में यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों आपके जो process है scan हो रहा है तो थोड़ी देर वेट कीजिए जो लास्ट प्रोसेस है दोस्तों थार्ट पार्टी cookies चेक यह इसका नहीं हो रहा है तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना आपको Google Chrome browser में जो थार्ट पार्टी cookies रहे दें दोस्तों option को थोड़ी देन के लिए इनेवल करना है इस तरीके से और site settings में जाए और यहां पर cookies में जाए और यहां पर आप देख सकते हैं अलो थार्ट पार्टी cookies की option की आप इनेवल कीजिए और बैक जाए इस तरीके से बैक जाने के बाद दोस्तों फिर से यह पेज को एक मरतबार रिलोड कीजिए वो जो चारो option से दोस्तों अभी completely scan हो जाएगा यह देखे दोस्तों उसके बाद आपका next process start हो जाएगा यह देखे तो यहां पर आपको तुना time लग सकता है तो थोड़ी देर रिवेड किए य बी लिए तो जैसे process complete हो जाएगा दोस्तों नीचे scroll कीजिए और continue फे click किजिए continue फे click करने के बाद दोस्तों यहां पर आपको इस तरह का interface दिखाए देगा यह देखे और यहां पर आप देख सकते हैं यह जो columns है दोस्तों column के top right side में select all option है दोस्तों आपको इस तरह के से select क करना है यहां पर आपको bottom right side में option देखने को मिलेगा तो just submit choices उस पे click किजिए next process restart हो जागा यह भी जो प्रोसेस है दोस्तों मैं fast forward कर रहा हूं इसके बाद दोस्तों आपको यह process complete होने बाद एक मरतबह आपका device restart करना है restart करने बाद इसके इन feature आपको आपके android orio device में कोई on screen full screen ads को दोस्तों देखने की मिलेंगे वह totally disabled हो जाएंगे तो यह है दोस्तों easy और simple method full screen ads को disable करने के लिए आपके android orio devices में बहुत सारे method आपको देखने को मिल जाएंगे लेकिन दोस्तों वह जो methods को में सेक्षिन में आपने रॉट से ग्लेयर कर सकते हैं थाइंक्यू